हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा और Seema k Idea's में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे Instent Mawa और कंडेंस्ड मिल्क, जो बहुत सारी मिठाइयों में हमको काम में आता है। एक मोटे तले की कढ़ाई ले ले और उसमें डाल दे 2 कप दूध, मतलब लगभग आधा लीटर दूध हो जाएगा ये, और पौना कप चीनी। मैं 1 कप नहीं डाल रही हूँ, पौना कप काफ़ी है आधे लीटर दूध के लिए। अब गैस को मैं ऑन कर दूँगी। अब इसको कंटिन्यूसली चलाते हुए हमको पकाना है गाढ़ा होने तक। अब उबाल आने देना है और उबाल आने के बाद में जो ऊपर झाग सी आती है वो निकाल देना है। ये सब चीनी की गंदगी है जो ऊपर आ रही है, थोड़ी सी ब्लैकिश टाइप की, वो सब हमको निकाल देना है और कंटिन्यूसली चलाते हुए इसे पकाना है। इसी तरह से हम पकाएंगे। देखिए दूध आधा हो गया है और साइड में जो लगा रहता है ना दूध का और चीनी का, जो भी कढ़ाई के साइड में लगा है वो सब हम निकाल देंगे। वो इसलिए निकालना है ताकि अगर वो रह गया तो लम्स पड़ सकते हैं और हम, और हमको लम्स नहीं चाहिए। एकदम स्मूथ हमको कंडेंस्ड मिल्क रेडी करना है। अब इसका कलर भी चेंज हो रहा है। इसी तरह से कंटिन्यूसली हम इसे चलाते रहेंगे। देखिए ये आधे से भी कम हो गया है। अब इसमें डाल देंगे चुटकी भर खाने का सोडा। सोडा डालने के बाद में थोड़ी झाग आएगी, लेकिन घबराइएगा मत। इसको थोड़ी देर मिलाएंगे और गैस को बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद में इसकी झाग कम होने तक कंटिन्यूसली चलाते रहना है, इसी तरह से जैसे मैं कर रही हूँ। अभी देखिए इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी हो गई है, मतलब हमको जैसा चाहिए वैसा ही हो गया है ये। ये ठंडा होने के बाद में और भी गाढ़ा हो जाएगा। इसको ऐसे ही चलाते रहना है थोड़ी देर के लिए कंटिन्यूसली, जब तक कढ़ाई गर्म है तब तक। देखिए ये भी स्मूथ और एकदम चिकना, मतलब चिकना हो गया है, क्रीमी स्ट्रक्चर आ गया है इसमें। अब इसको बाउल में निकाल देंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कितनी प्यारी लग रही है, ये क्रीमी क्रीमी सा लग रहा है। अब हम बनाएंगे मावा। तो इसके लिए भी मैंने वही कढ़ाई ले ली है साफ़ करके और इसमें डाल दिया है मैंने 1 कप नेस्ले का मिल्क पाउडर। आप कोई भी अच्छे ब्रांड का मिल्क पाउडर ले सकते हैं, मैंने यहाँ पे नेस्ले का लिया है। और मैं इसमें डाल दूँगी बारी-बारी से आधा कप दूध। मैंने अभी आधा कप दूध लिया है और उसमें से आधा डाल दिया है। अब इसमें मैं मिक्स कर लूँगी इसको अच्छी तरीके से और जो बचा हुआ दूध है वो भी मैं डाल दूँगी। ये मैंने डाल दिया है। अभी इसके जो लम्स है ना वो मैं चम्मच के हेल्प से फोड़ दूँगी। गुठलियाँ बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। अभी मैंने गैस बंद ही रखा हुआ है, चालू नहीं किया है। सारी गुठलियाँ ये देखिए मैंने फोड़ दी है। अभी इसमें 1 चम्मच मैं घी ऐड करूँगी। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद में हम अभी गैस को जला देंगे।
गैस जला दी है। अब इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाना है हमको और गैस को हाई नहीं करना है, लो टू मीडियम में ही रखना है। इसको एक डो की फॉर्म में आने तक कंटिन्यूसली हमको चलाते रहना है। चलाना बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, नहीं तो ये तले को चिपक जाएगा। देखिए इसी तरह से आजू बाजू का लगा हुआ निकालते रहना है और कंटिन्यूसली चलाते रहना है। अब इसमें एक चम्मच घी फिर से ऐड कर लेंगे। अब गैस को ऑफ कर देंगे और प्लेट में निकाल लेंगे। हमारा मावा रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है ना तो नीचे की जो सारी बटनें हैं वो दबा दीजिए, लाइक, शेयर, कमेंट्स और हाँ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। प्लीज़ ये सब कर दीजिए और ये सब फ्री है। हमारा कंडेंस मिल्क ठंडा हो गया है और देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कितनी गाढ़ी हो गई है। मतलब लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट जैसा। थोड़ा सा कलर चेंज है लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर इसमें गुठलियाँ रह जाती है आपके हाथ से तो आप इसे मिक्सी में चला दें, उससे ये स्मूथ और क्रीमी बन जाएगा। मावा भी एकदम मार्केट जैसा ही लग रहा है। इसीलिए कोई भी मिठाई अगर बनानी हो तो घर पे ही ये सब रेडी करके रखें। Thank you for watching. Bye bye.